हाय दोस्तों, मेरा नाम भास्कर चौहान है। मैं एक डॉग बिहेवियर एक्सपर्ट हूँ। लास्ट वीडियो में ढेर सारा प्यार देने के लिए मैं आप सभी को तहे दिल से थैंक यू बोलना चाहता हूँ और आपका यही प्यार मुझे इस वीडियो को बनाने में मोटिवेट कर रहा है। और क्योंकि लास्ट वीडियो में सबसे ज़्यादा डाउट्स Adult Dog के टॉयलेट ट्रेनिंग के ऊपर था, हम आज उसी प्रॉब्लम पे बात करेंगे। आगे जाने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ कि आपके डॉग को टॉयलेट ट्रेन होने में कुछ दिन, कुछ हफ्ते या कुछ महीने भी लग सकते हैं और ये डिपेंड करता है दो चीज़ों पे। पहला ये कि आपके डॉग को कितने दिनों से करंट टॉयलेट हैबिट है। दूसरा ये आप कितने इजीली अपने डॉग को टॉयलेट ट्रेन करने में हेल्प कर रहे हैं। तो अगर किसी रीजन से आपका डॉग इस लॉकडाउन पीरियड में टॉयलेट ट्रेन नहीं हो पा रहा है तो आगे एटलीस्ट ऐसे किसी सिचुएशन के लिए वो रेडी हो सकता है। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। सबसे पहले आप ढूंढोगे डॉग के अप्रोप्रिएट टॉयलेट प्लेस को। वो जगह एक बालकनी हो सकती है, वो एक बाथरूम भी हो सकती है। ऐसी जगह जहाँ पे आपका डॉग रेस्ट ना करता हो, आपका डॉग खाता ना हो और वो प्लेस प्रेफरेबली आपके डॉग के लिविंग एरिया के नज़दीक होना चाहिए। वीडियो के एंड में मैंने कुछ bonus tips दिए हैं, आप उसे देखना मत भूलिएगा। आपने तो अपने डॉग के लिए टॉयलेट प्लेस की जगह ढूंढ ली है, अब हम मदद करेंगे आपके डॉग को उसे समझने में और आपके डॉग को इस प्लेस को एक्सेप्ट करने के लिए ये चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है: smell, surface, safety and comfort and routine और हैबिट। सबसे पहले हम इस नए जगह पे आपके डॉग के पी के सेंट को ऐड करेंगे। कैसे?
आपके डॉग के पी पर आप टिश्यू को डिप करोगे ताकि वो कुछ ड्रॉप्स एब्जॉर्ब कर ले और उसमें आपके डॉग के पी के सेंट आने लगे।
अब इस टिश्यू में आपके डॉग के पी के सेंट आ चुकी है। अब मैं इसे टेप लगाकर बाथरूम के हर कोने में इसे चिपका दूंगा और आपके डॉग के पी के सेंट को पूरे बाथरूम में मार्क कर दूंगा। और जो आपका डोर एरिया है उसके पीछे वॉल पे भी आप इस टेप को लगाओगे।
आपका डॉग जितनी बार गलत जगह पर टॉयलेट करता है वो अपनी पी के सेंट को छोड़ता जाता है और उसे मिनिमाइज़ करने के लिए हम एक सोल्यूशन का इस्तेमाल करेंगे और उसे इस तरीके से बनाते हैं।
इस सोल्यूशन को रेडी करने के लिए चाहिए आपको VINEGAR एंड वाटर। ये दोनों चीज़ें भी किचन में इजीली अवेलेबल है। अब आप equal parts of vinegar and water को मिक्स करके इस सोल्यूशन को रेडी करेंगे। अगर आपके पास एक ENZYMATIC CLEANER है तो आप इसके बदले वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो भी सोल्यूशन आपके पास हो आप उसे एक स्प्रे डिस्पेंसर में डालोगे और फिर आगे देखते हैं कैसे इस्तेमाल करेंगे।
और अगर आपके डॉग से गलती हो भी जाती है तो आप उसे डांटोगे नहीं। पहले आप अपने क्लीनिंग स्टैंडर्ड्स के हिसाब से पूरे फ्लोर को क्लीन कर लोगे। उसके बाद में बताए हुए सोल्यूशन को आप स्प्रे करके 90 सेकेंड्स वेट करोगे। जैसे ही 90 सेकेंड्स ख़त्म हो जाए, आप एक कपड़े को लोगे और सिर्फ उसे वाइप कर दोगे।
आपके डॉग ने पपीहुड में एक्सप्लोर करते वक्त कुछ टाइप के surfaces को खुद से ही प्रेफर किए, जैसे newspaper, pee pad, door mat या कुछ कपड़े। और आजकल घर के बाहर कुछ surfaces जैसे
वर्टिकल surfaces जैसे ट्रीज या फिर ग्रासी या ग्रीन surfaces या फिर मडी surfaces या फिर कंक्रीट या टार surfaces.
और अब आपने आपके डॉग के प्रेफर्ड सरफेस को आइडेंटिफाई कर लिया है। हम ऐसा ही कुछ आपके डॉग के न्यू प्लेस में बनाने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपके डॉग को मडी एरियाज पसंद है, आप कुछ मड लेंगे, एक ट्रे में डालेंगे और उसे न्यू प्लेस पे रख देंगे। और अगर उसे प्लांट्स में टॉयलेट करना पसंद है तो आप एक प्लांट को फ्लावर पॉट पे डालेंगे और उसे न्यू प्लेस पर रख देंगे।
यूजुअली डॉग्स को ड्राई surfaces, वेट surfaces ज़्यादा पसंद होते हैं, तो आप अपने बाथरूम के जो फ्लोर है उसको ड्राई रखने की कोशिश कीजिए।
Factor number three, safety and comfort. आपका डॉग एक जगह पे टॉयलेट करने के पहले ये चेक करता है कि वो सेफ एंड कंफर्टेबल फील कर रहा है या नहीं। इसीलिए आप अपने डॉग को कभी फोर्स या पनिश नहीं कर सकते टॉयलेट करने के लिए। इसका मतलब ये है कि आप अपने डॉग को बाथरूम या बालकनी में लॉक नहीं करेंगे ताकि वो उधर टॉयलेट कर दे। और इसका मतलब ये भी है कि अगर आपका डॉग न्यू प्लेस पे टॉयलेट ना करे तो आप दो मिनट से ज़्यादा उधर वेट करोगे और बाथरूम या बालकनी के बाहर आ जाओगे। और अगर किसी रीज़न से आपको लगता है कि आपका डॉग आपके चुने हुए प्लेस पे कंफर्टेबल फील नहीं कर रहा है तो प्लीज़ आप एक ऑल्टरनेटिव प्लेस ढूंढिए। वो प्लेस एक टेरेस हो सकता है, वो एक रेफ्यूजी फ्लैट हो सकता है। ये प्लेस चूज़ करने से पहले आप अपने सोसाइटी से प्रॉपर परमिशन लोगे। फैक्टर नंबर फोर, हैबिट। इसे डेवलप होने में टाइम लग सकता है। ये डेवलप होता है कंसिस्टेंसी से। कैसे होता है चलिए देखते हैं। तो अब तक हमने आपके डॉग के पी के सेंट को न्यू प्लेस पर ऐड किया है और गलत जगहों पे हमने सोल्यूशन का इस्तेमाल करके मिनिमाइज़ किया है। हमने ये भी पता लगाया कि आपके डॉग को कौन से surfaces पसंद है और उसे नए जगह पे रख दिया है। हमने ये भी ट्राई किया है कि आपका डॉग ज़्यादा से ज़्यादा कंफर्टेबल फील करे। अब हमें वेट करना है उस मौके का जब आपके डॉग को टॉयलेट लगे और आप उस मौके का फ़ायदा उठा सके। तो आपके डॉग को इन तीन मौक़ों पे टॉयलेट करने के चांसेस सबसे ज़्यादा हाई होती है, सोने के बाद, खाना खाने के बाद और वॉक टाइम। तो मान लीजिए आपके डॉग को टॉयलेट लगा है और वो किसी तरीके से आपको बताने की कोशिश कर रहा है। अगर आपको ये नहीं पता है तो प्लीज़ आप अपने डॉग को ऑब्जर्व कीजिए। आपके डॉग का टॉयलेट का एक रूटीन बन चुका है तो आप उसी तरीके से तैयार होंगे, आपके डॉग को लीश डालोगे और घर के बाहर जाने के बजाय आप न्यू प्लेस पर जाओगे। इस नए जगह पे दो चीज़ें हो सकती है, आपका डॉग टॉयलेट करेगा या फिर उसे कंट्रोल करेगा। अगर आपका डॉग टॉयलेट कर रहा है तो आप धीमी आवाज़ में लगातार गुड बॉय बोलोगे और उसके ख़त्म होते ही सेलिब्रेट करोगे और उसे स्पेशल ट्रीट से रिवॉर्ड करोगे। अपने डॉग को आप इस न्यू जगह को एक्सप्लोर करने देंगे और दो मिनट में भी अगर आपका डॉग टॉयलेट नहीं कर रहा है तो आप लीश पे ही आपके डॉग को किसी ऐसे जगह पर लेके जाओगे जहां पर आप उसके अगले सिग्नल के लिए ऑब्जर्व कर सकते हैं और आप हार नहीं मानोगे। इसी स्टेप को आप पेशेंटली रिपीट करोगे जब तक कि आपका डॉग सही जगह पे टॉयलेट करना ना सीख ले। और अब हम इस वीडियो को एंड करेंगे कुछ bonus tips के साथ ताकि आपका ये ट्रेनिंग प्रोसेस और भी ईजी हो जाए। टिप नंबर वन, अगर आपका डॉग टॉयलेट कंट्रोल कर रहा है तो उसे लिक्विड फूड दीजिए, उसे उसे कंट्रोल करने में डिफ़िकल्टी होगी और आपको उसको ट्रेन करने में आसानी होगी। टिप नंबर टू, अगर आपके किसी फैमिली मेम्बर ने आपके डॉग को पास्ट में पनिश किया है गलत जगह पर टॉयलेट करने के लिए या फिर किसी रीज़न से आपके डॉग को वो पर्टिकुलर फैमिली मेम्बर से डर लगता है, तो बेस्ट यही होगा कि कोई और मेम्बर आपके डॉग के टॉयलेट ट्रेनिंग में हेल्प करे। टिप नंबर थ्री, अगर आप चाहते हैं कि आपका टॉयलेट ट्रेनिंग इफेक्टिव हो तो आप उसके मनपसंद ट्रीट को एक्सक्लूसिवली टॉयलेट ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल करें। Tip number four, toilet training के लिए सुपरविजन की बहुत ज़रूरत होती है और इसलिए ये किसी एक पर्सन का काम नहीं है और अगर पूरी फैमिली एक साथ है और टीम की तरह काम करे तो टॉयलेट ट्रेनिंग और भी इफेक्टिव हो जाता है। टिप नंबर फाइव, अगर आपके पास दो या दो से ज़्यादा बाथरूम है और आपके डॉग को नहाना या पॉ को साफ़ करवाना बिल्कुल पसंद नहीं है तो आप ये सब चीज़ें किसी दूसरे बाथरूम में कराएंगे ताकि इस बाथरूम में उसका नेगेटिव एक्सपीरियंस कम से कम हो। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है या फिर आप चाहते हैं मैं किसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो आप इसे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ताकि हम हमेशा ऐसे ही मिलते रहें। बेल नोटिफिकेशन दबाने पे आप मेरा एक भी वीडियो नहीं मिस करोगे। तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ। मिलते हैं अगले वीडियो में।